दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ADY Tech पे। नए privacy policy के कारण ऑलरेडी बैकफायर झेल रहा WhatsApp एक नए clarification के साथ सामने आया है। जब मामला हाथ से बिगड़ता नजर आया तो यहाँ पे एक clarification इशू किया गया है WhatsApp के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल के द्वारा। ये फोटो रिलीज करके बताने की कोशिश की गई कि WhatsApp आपके प्राइवेसी को लेके कितना ज्यादा कंसर्न है, आपके प्राइवेट डेटा को WhatsApp कितना ज़्यादा सेफ रखता है या फिर कलेक्ट नहीं करता है। हालांकि इस पे कितना बिलीव करे लोग, ये भी एक सवाल बना हुआ है आज के तारीख में। सो गाइस, इस वीडियो में डिकोड करेंगे इसी पर्टिकुलर clarification को, क्योंकि इसमें बहुत सारे चीज ऐसे हैं जहां पे आप क्वेश्चन मार्क लगा सकते हो। सो गाइस, समझने को बहुत कुछ है, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो को अंत तक देखने के बाद वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करें। चैनल पर नए हो तो नीचे लाल कलर का बटन दिख रहा होगा, दबा दो, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर दो ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच पाए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धीरज, आप देख रहे हैं ADY Tech। आइए जानते हैं। दोस्तों, टाइम ना वेस्ट करते हुए सीधा मुद्दे पे आते हैं। WhatsApp के clarification इशू में कुछ ऐसे चीज हैं जिस पे आप क्वेश्चन मार्क लगा सकते हो, लेकिन इस पे आने से पहले मैं एक चीज क्लियर कर दूं कि अगर आपको पता नहीं है कि यहाँ क्या हो रहा है, क्या चल रहा है और WhatsApp की privacy policy आखिर ऐसी चेंज कैसे हो गई, जो कि आपको बेसिकली पता होगा क्योंकि बहुत ज्यादा शोर हो चुका है ऑलरेडी, लेकिन फिर भी अगर आपको आइडिया नहीं है तो आप ये दो वीडियोस देखो जो मैंने बनाई है। यहाँ पे ऊपर आई बटन पे आप क्लिक करके इन दोनों वीडियोस तक पहुंच सकते हो। इन दोनों वीडियोस को देखने के बाद आपको ओवरऑल आइडिया हो जाएगा कि आखिर चल क्या रहा है। सो गाइस, अब आते हैं WhatsApp के clarification पे। इस फोटो को अगर आप गौर से देखो तो यहाँ पे ऊपर में आपको लिखा मिलेगा, WhatsApp ये कह रहा है कि WhatsApp किसी भी तरीके का प्राइवेट मैसेज या फिर कॉल फेसबुक के साथ शेयर नहीं करता। तो ये बातें आज के डेट में सच हैं। कोई भी मैसेज जो WhatsApp पे आप सेंड करते हो, कोई भी कॉल जो आप WhatsApp के थ्रू करते हो, ये फेसबुक के साथ शेयर नहीं किया जाता। ये आज के तारीख में बिल्कुल सच है और ये एंड टू एंड इनक्रिप्टेड है जो कि WhatsApp कहता है, और WhatsApp इसको देख नहीं सकता, ये भी सच है। नंबर टू पॉइंट आप देखो, इस सेकेंड नंबर पॉइंट में यहां पे पॉइंट आउट किया गया है कि WhatsApp किसी भी तरीके का लॉग मेंटेन नहीं करता, चाहे वो मैसेजेस का हो या कॉल का हो, अपने यूजर्स का लॉग वो मेंटेन नहीं करता। अब यहां पे सवाल है, लॉग अगर मेंटेन नहीं करता तो सिक्योरिटी एजेंसीज को WhatsApp चैट डिटेल कहां से मिलती है? मेटा डेटा के बारे में हम ऑलरेडी जानते हैं, मेटा डेटा कैसे स्टोर किया जाता है और उसके थ्रू कैसे मैसेजेस को डिराइव किया जा सकता है। तो यहां पे WhatsApp का ये कहना कि वो लॉग मेंटेन नहीं करता, तो सिक्योरिटी एजेंसीज को जो प्राइवेट चैट्स मिलते हैं और जो हम मीडिया में देखते हैं वो कहां से मिलते हैं? वो अपने आप तो नहीं आते।
ज़रूर कोई ना कोई उनको मुहैया कराता है। तो अगर वो चीज़ मेंटेन ही नहीं की जाती तो उनको मिलती कहाँ से है? तो यहाँ पे एक क्वेश्चन मार्क है, जो पहला क्वेश्चन मार्क है वो इसी चीज़ पे है कि उनको मिलती कहाँ से है आखिर डिटेल्स अगर आप मेंटेन नहीं करते हो तो। तीसरे पॉइंट को अगर आप गौर से देखो तो यहाँ पे आपको एक साइन दिखेगा जो ज़्यादातर हम जीपीएस में यूज करते हैं। यहाँ पे कहने का मतलब भी यही है कि WhatsApp आपसे आपकी लोकेशंस ना ही मांगता है, ना ही देखता है और ना ही फेसबुक या किसी और एजेंसीज के साथ वो शेयर करता है। लेकिन यहाँ पे भी बड़ा सवाल है, अगर आपने गौर से नए प्राइवेसी पॉलिसी को पढ़ा है तो वहां पे साफ साफ लिखा हुआ है कि आपको अगर अपना लोकेशन अपने किसी दोस्त के साथ, गौर से सुनिएगा, आपको अपना लोकेशन अपने किसी दोस्त के साथ शेयर करना है, जो कि आम तौर पे लोग करते हैं ये बताने के लिए कि वो कहाँ है, कम्युनिकेट करने के लिए WhatsApp पे लोकेशन शेयर होता है। तो यहाँ पे आपको एक चीज ऑन करना पड़ता है अपने फोन का लोकेशन, और ये लोकेशन WhatsApp ट्रैक कर सकता है। WhatsApp ने एक साफ-साफ कहा है कि अगर आप अपने लोकेशन को शेयर करते हो अपने किसी दोस्त के साथ तो उसको आप WhatsApp के साथ शेयर कर रहे हो, WhatsApp उसको देख सकता है या फिर इस्तेमाल कर सकता है आपके एक्सपीरियंस को WhatsApp पे बेहतर बनाने के लिए। तो ये WhatsApp आखिर यहाँ क्यों कह रहा है कि, कि वो आपके लोकेशंस को नहीं देखता, शेयर नहीं करता। शेयर नहीं करता वो काफी हद तक सच हो सकती है, लेकिन नहीं देखता ऐसी तो बात नहीं है। सो यहाँ पे भी एक सवाल या निशान होता है, आप एक क्वेश्चन मार्क लगा सकते हो कि WhatsApp जो कह रहा है वो सच है कि नहीं। मेरे नज़र में नहीं, क्योंकि आप जब WhatsApp पे लोकेशन शेयर करते हो तो WhatsApp उस लोकेशन को देखता है। चौथी जो पॉइंट है इस फोटो में वो ये है कि यहाँ पे WhatsApp क्लियरली कह रहा है कि WhatsApp आपके कॉन्टैक्ट्स को फेसबुक के साथ शेयर नहीं करता। ट्रू, फेसबुक के साथ वो शेयर नहीं करता, लेकिन WhatsApp आपके कॉन्टैक्ट्स को वो अपने पास रखता है, और यही तो प्रॉब्लम है क्योंकि WhatsApp business platform contact basis पे ही काम करता है, कॉन्टैक्ट से ही उसकी बिजनेस पूरी रन होती है। तो यहाँ पे वो कॉन्टैक्ट किस हिसाब से मैनेज किया जा रहा है, किस हिसाब से प्रोसेस किया जा रहा है, इसके बारे में लोगों को आइडिया नहीं है। तो ये कह देना कि आप फेसबुक के साथ डेटा शेयर नहीं करते, इसका मतलब ये नहीं होता कि वो डेटा सेफ है। पांचवें नंबर पॉइंट को अगर आप देखो तो यहाँ पे क्लियरली कहा जा रहा है कि WhatsApp ग्रुप्स जो हैं वो अभी भी प्राइवेट हैं और आगे भी प्राइवेट रहेंगे। ये पूरी तरीके से बात सही है। WhatsApp पे जो भी ग्रुप्स बनते हैं वो प्राइवेट चैट्स होते हैं। WhatsApp पूरी तरीके से एंड टू एंड इंक्रिप्शन के साथ चैट्स को रखता है। तो यहाँ पे जो बातें WhatsApp की तरफ से बताई गई हैं इस पर्टिकुलर पॉइंट में वो सच नजर आती है। चौथे नंबर पे कहा गया है कि आप अपने मैसेज को डिसअपियर होने के लिए सेट कर सकते हो। हाल ही में डिसअपियरिंग मीडिया फीचर WhatsApp पे इंट्रोड्यूस किया गया था। मैंने इस पे वीडियोस ऑलरेडी बनाई हैं, आप चाहो तो उसको चेक कर सकते हो। यहाँ पे मैसेज जब आप करते हो तो इसको ऑटोमेटिक सेल्फ डिस्ट्रक्शन मोड में डाल सकते हो, कुछ देर बाद ये अपने आप गायब हो जाएगा। तो ये एक अच्छी चीज है।
इसको WhatsApp ने प्राइवेसी फीचर के तौर पे गिनाया है कि वो कितना ज़्यादा सेंसिटिव है अपने यूज़र के डेटा को लेके। लेकिन बात डिसअपीयरिंग मीडिया फीचर की नहीं थी, ये बात शायद WhatsApp को समझ नहीं आ रही है। और यहाँ पे जो आखिरी पॉइंट में WhatsApp ने बात की है वो अपने आप में कॉन्ट्राडिक्टरी है। यहाँ पे WhatsApp कहता है, आप गौर से देखो तो आपको मिलेगा कि यहाँ पे WhatsApp कहता है कि आप अपने डेटा को डाउनलोड कर सकते हो। मैं एक चीज़ जानना चाहता हूं, अगर मेरा डेटा स्टोर ही नहीं किया जाता तो मैं डाउनलोड कैसे कर सकता हूं? और अगर वो स्टोर किया जाता है आपके पास तो वो सेफ कैसे है? ये दो बातें तो नहीं हो सकती, एक ही बातें होनी चाहिए थी कि मेरा डेटा स्टोर ही नहीं किया जाता तो स्टोर नहीं किया जाता तो डाउनलोड कैसे कर सकते हैं? तो अगर डाउनलोड कर सकते हैं इसका मतलब WhatsApp अपने सर्वर में डेटा स्टोर करता है, तो अगर वो स्टोर करता है तो वो सेफ कैसे हुआ? तो गाइज ये थी पूरी स्टोरी WhatsApp के क्लैरिफिकेशंस की, हमने उनको डिकोड किया हर एक पॉइंट पे। अगर आपको वीडियो समझ में आया हो, अगर आपके मन में कोई सवाल और सुझाव हो तो नीचे कमेंट ज़रूर से करें। आपका क्या ओपिनियन है WhatsApp के इस क्लैरिफिकेशन पे, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो लाइक करना और अपने हर एक WhatsApp मेंबर के साथ ये वीडियो शेयर करो ताकि उन्हें भी रियलिटी पता लगे। मिलूंगा ऐसे ही एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।